Hello friends, welcome to Quant Study. आज हम करने जा रहे हैं हमारी मैथ्स का नेक्स्ट चैप्टर जिसका नाम है प्रॉफिट एंड लॉस, और आज हम करेंगे उसका पार्ट वन। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। तो सबसे पहले बता देता हूँ कि आपको इस चैप्टर में क्या-क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी। सबसे पहली चीज़ आपको देखने को मिलेगी सीपी, जिसको हम कहते हैं कॉस्ट प्राइस, ठीक है। फिर एसपी सेलिंग प्राइस, पी हम लिखेंगे प्रॉफिट के लिए। प्रॉफिट यानी कि आपकी जो कमाई हुई है ऊपर जितना आपने लगाया है वो वाला पैसा हम एक्सक्लूड कर देंगे, उसके ऊपर आपने जितना कमाया है वो होगा आपका प्रॉफिट। फिर आता है लॉस, अगर आपने कुछ गवाया है तो। फिर आता है डिस्काउंट, ठीक है। डिस्काउंट यानी कि एक प्राइस है उसके ऊपर आप खुद से थोड़ा सा पैसा छोड़ देते हो, उसके बावजूद भी आपको कुछ प्रॉफिट या लॉस जो भी है वो क्वेश्चन पे डिपेंड करता है, पर जब आप खुद से अपनी मर्जी से कुछ पैसा छोड़ते हो तो उसको पैसे को हम कहते हैं डिस्काउंट। और एमआरपी जिसको हम मैक्सिमम रिटेल प्राइस कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि सीपी और एसपी है क्या चीज़ है। सीपी क्या है, देखिए the cost on which we purchase the product. जैसे कि आप सपोज कर लीजिए कि आप एक रिटेल शॉप वाले हो, ठीक है, आपकी एक दुकान है, आप एक होलसेलर के पास जाते हो और उससे एक दाम पर एक चीज़ खरीद लेते हो। फॉर एग्जांपल आपकी एक दुकान है, आप गए होलसेलर के पास और आपने एट रुपीज़ के आपने एक चिप्स का पैकेट खरीद लिया, ठीक है। ये खरीदा आपने होलसेलर से, ठीक है, ये बन गई आपकी सीपी। ये चीज़ कभी चेंज नहीं हो सकती क्योंकि आपने तो खरीद लिया आठ रुपये का, आपने खरीद के अपनी दुकान पे इसको लगा दिया। अब एक बंदा आया, उसने ये चिप्स लिया टेन रुपीज़ का, तो ये आपकी हो गई एसपी क्योंकि आपने इसको बेच दिया। बेचने का मतलब सेल कर दिया, और सेल से आता है सेलिंग प्राइस। आपने उसको दस रुपये का बेच दिया। अब हो सकता है वो बंदा यही चिप्स किसी को जाके बारह रुपये में बेच दे, वो उसकी मर्जी है, पर फिलहाल हम बात कर रहे हैं आपकी। तो आपने आठ रुपये का खरीदा था, ठीक है, जितने का आपने खरीद लिया, आपने एक बार उसको पैसे दे दिए, वो बदल नहीं सकते, तो वो हो गया आपका सीपी जितने में आपने खरीदा था, और जितने में आपने बेचा वो हो गया आपका एसपी, ठीक है। तो इसी के बेस पे एक एग्जांपल करा देता हूँ, इससे आपकी सारे जो है कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। एक फैक्ट्री है, उसने एक बॉल बेची एक होलसेलर को, ठीक है, फैक्ट्री ने बॉल बेची होलसेलर को, तो फैक्ट्री के एसपी की बात चल रही है, ठीक है। कितने की बेची होलसेलर को? तीस रुपए की। फैक्ट्री का एसपी आ गया rupees thirty. The wholesaler sold the same ball to a retailer at rupees forty. पहले बात करते हैं कि होलसेलर की सीपी क्या होगी? होलसेलर की सीपी वो होगी जितने में उसने बॉल खरीदी। तो उसने किससे खरीदी? उसने खरीदी फैक्ट्री से। और कितने की खरीदी? ऑब्वियसली उतने की खरीदी जितने की फैक्ट्री ने उसको बेची। तो उसकी सीपी आ गई यही थर्टी रुपीज़। अब होलसेलर ने आगे एक रिटेलर को बेच दी, सीपी आ गया थर्टी। अब इसका होलसेलर का एसपी निकालते हैं, क्योंकि बेच दी, कितने की बेची? चालीस की। तो होलसेलर की एसपी आ गई चालीस। होलसेलर ने किसको बेची? रिटेलर को बेची। तो रिटेलर ने कितने की खरीदी? जितने की होलसेलर ने बेची। रिटेलर की सीपी आ गई चालीस। ठीक है, नेक्स्ट चीज, द वेंडर या फिर retailer sold the ball to Ram at fifty. अब इस रिटेलर ने भी राम को बेच दी फिफ्टी रुपीज की। तो इसने बेची, रिटेलर ने बेची, रिटेलर का एसपी आ गया। किसने खरीदी? राम ने खरीदी, वही चीज राम की सीपी आ गई। अच्छा, अब राम ने भी शाम को वो बॉल बेच दी। राम की सीपी थी फिफ्टी, शाम को कितने की बेची? रुपीज फिफ्टी फाइव की। तो राम की एसपी आ गई फिफ्टी फाइव, शाम की सीपी आ गई फिफ्टी फाइव। पूरा मैंने आपको बता दिया। अब क्वेश्चन देखते हैं वन बाय वन। सीपी क्या है राम की? राम कहाँ दिख रहा है आपको? राम आपको दिख रहा है यहां पर। सीपी राम की क्या होगी? जितने में उसने खरीदा होगा। तो हमें देखना है कि राम ने किससे खरीदा। The vendor sold the ball to Ram. Ram ने खरीदा वेंडर से, और कितने का खरीदा? फिफ्टी का। तो राम की सीपी आ गई फिफ्टी। नेक्स्ट चीज एसपी ऑफ राम। एसपी यानी सेलिंग प्राइस, सेलिंग यानी बेचना। राम ने बेचा। अब हम हमें देखना है कि राम ने किसको बेचा। तो सोल्ड यहां पर आ रहा है, Ram sold the ball to Shyam. Ram ने श्याम को बेचा, और कितने का बेचा? रुपीज फिफ्टी फाइव का। तो एसपी आ गई फिफ्टी फाइव। नेक्स्ट चीज आ गई कि सीपी क्या होगी रिटेलर की। रिटेलर ने कितने का खरीदा होगा? रिटेलर यानी वेंडर। वेंडर ने किससे खरीदा था? वेंडर ने खरीदा था होलसेलर से। तो जो होलसेलर की एसपी होगी वही वेंडर की या फिर रिटेलर की सीपी होगी। तो होलसेलर ने कितने का बेचा? एसपी का मतलब बेचा। होलसेलर की सोल्ड यहाँ पे लिखा हुआ है और प्राइस यहाँ पे लिखा हुआ है। तो होलसेलर की एसपी आ गई रुपीज फोर्टी, वही होगी हमारी सीपी रिटेलर की। नेक्स्ट चीज आ गई एसपी ऑफ रिटेलर, यानी कि रिटेलर ने बेचा। रिटेलर ने किसको बेचा? रिटेलर ने बेचा राम को, तो फिफ्टी आ गई एसपी ऑफ रिटेलर। अब एक चीज देखिए, सीपी ऑफ राम और एसपी ऑफ रिटेलर सेम आ रहा है, वही चीज मैंने आपको कंसेप्ट में भी सिखाई थी। सीपी ऑफ फैक्ट्री, फैक्ट्री ने कितने का खरीदा? फैक्ट्री किसी से खरीद रहा है? फैक्ट्री तो खुद बना रहा है, किसी से खरीद नहीं रहा, पर वो कितने का बना रहा है कितने का नहीं ये कुछ नहीं बताया उन्होंने। तो इस वाले का आ जाएगा Can not be determined. ठीक है, क्यों? क्योंकि हमें ये नहीं पता कि फैक्ट्री ने किससे खरीदा या फिर कितने का बनाया, हमें बस इतना पता है कि फैक्ट्री ने कितने का बेचा। नेक्स्ट चीज़ आ गई एसपी ऑफ फैक्ट्री, अगेन वही चीज़ की फैक्ट्री ने कितने का बेचा, फैक्ट्री ने बेचा होलसेलर को तीस रुपये का, तो इसका आंसर आ गया थर्टी। और ये है हमारे फाइनल आंसर। अभी तक बात चल रही थी सीपी और एसपी की, यानी कि कॉस्ट प्राइस की और सेलिंग प्राइस की, कौन कितने का खरीद रहा है कितने का बेच रहा है, ये सब सीपी और एसपी के कंसेप्ट में आता है। पर ये खरीदना बेचना ये सब हो क्यों रहा है? बेसिकली बिजनेस क्या होता है? बिजनेस होता है प्रॉफिट के लिए। बिजनेस आप अगर कोई शुरू कर रहे हो, आपका सबसे पहला मोटिव तो यही होगा कि आपको प्रॉफिट हो और आप पैसा कमाओ, ठीक है। पर जितना बड़ा रिस्क आप लोगे, रिस्क का मतलब कि प्रॉफिट भी हो सकता है लॉस भी हो सकता है। कहते हैं ना बिजनेस की सबसे फे-, फेमस कोट है कि जितना बड़ा रिस्क आप लोगे उतना आपको प्रॉफिट हो सकता है, और रिस्क का मतलब यही है कि उतना ही बड़ा आपको लॉस भी हो सकता है। यानी कि ये कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का असली मकसद क्या है, हमारा प्रॉफिट या फिर लॉस निकालना। तो प्रॉफिट या लॉस कैसे निकलता है ये भी आपको बता देता हूँ। देखो, जब आप कोई अमाउंट अर्न करते हो किसी चीज़ को बेचने पे, अगर वो अमाउंट आपकी ज़्यादा आ रही है उस अमाउंट से जितने पे आपने खरीदा, समझ रहे हो। फॉर एग्जाम्पल आपने एक बॉल खरीदी, प्लास्टिक की बॉल खरीदी दस रुपीज़ की, ये आपकी हो गई सीपी। मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ सीपी और एसपी का कंसेप्ट। अगर आप इसको ज़्यादा पैसों में बेचते हो, ये लिख-, लिखा है ना मोर, अगर आप इसको ज़्यादा पैसों में बेचते हो, सपोज कर लो आपने पंद्रह रुपीज़ का इसको बेचा, बेचने का मतलब एसपी हुई ये। अगर आप इसको ज़्यादा पैसे पे बेच रहे हो, आपने इसको कितने ज़्यादा पैसों पे बेचा, पाँच रुपये में, तो ज़्यादा पैसों पर बेचना यानी कि आपका प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। तो हम एक फॉर्मूला लगा सकते हैं कि देखिए एसपी अगर आपकी ज़्यादा होगी सीपी से तो हमारा प्रॉफिट आ जाएगा। आपने जितना बेचा, जितने का बेचा वो अगर ज़्यादा है उस अमाउंट से जितने का आपने खरीदा तो आपका प्रॉफिट आ जाएगा। तो हम एसपी माइनस सीपी प्रॉफिट की इक्वेशन को दे सकते हैं। तो यही चीज़ मैंने दी है कि profit is equals to SP minus CP. अब बात आती है कि परसेंटेज की, तो परसेंटेज में के डिनोमिनेटर में हमेशा सीपी रहेगी, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही फ्रैक्शन के कंसेप्ट से ही समझाता आ रहा हूँ। जो डिनोमिनेटर होगा वो हमेशा ओरिजिनल वैल्यू होगी, और ओरिजिनल वैल्यू वही होती है जितने की आप चीज़ को खरीदते हो, जो चीज़ चेंज नहीं हो सकती। तो हमारा प्रॉफिट परसेंटेज कैसे आएगी, न्यूमिनेटर में होगा प्रॉफिट कितना हुआ, डिनोमिनेटर में आएगा ओरिजिनल वैल्यू जो कि सीपी होती है, हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा प्रॉफिट परसेंटेज आ जाएगी। सिमिलरली एसपी की बात करें तो एसपी के लिए क्या कंसेप्ट होगा, जितने की आपने सामान खरीदा, सपोज वही चिप्स आपने दस रुपए का बेचा, कोई खरीद नहीं रहा उसको, कोई खरीदने ही नहीं आ रहा, किसी को पसंद ही नहीं आया वो ब्रांड जिसका आपने खरीदा है, तो आपने क्या किया, मजबूरन एक बंदे को आपने इसको पाँच रुपये का बेच दिया, आपने कहा कि चलो यार पाँच रुपये लॉस हो जाए मेरे को, पर एटलीस्ट मेरा ये प्रोडक्ट निकले, पूरा दस का दस रुपये का लॉस ना हो, एटलीस्ट पाँच रुपये तो मेरे पास मेरे वापस आ जाएं जितने मैंने इन्वेस्ट किए थे। तो ये चीज़ हुई आपकी लॉस। कितने का लॉस? पाँच रुपीज़ का लॉस। तो यही चीज़ होती है। अब इसमें आप देखो कि अगर सीपी आपकी बड़ी होगी एसपी से, यानी जितने का आपने खरीदा आप उससे कम दाम में बेच रहे हो, तो आपका हो जाएगा लॉस। तो हम सीपी माइनस एसपी को लॉस का फॉर्मूला दे सकते हैं। यहाँ पर लॉस आना था, यहाँ पर लॉस परसेंटेज आनी थी, तो वही चीज़ लिखी है लॉस अपॉन सीपी, क्योंकि नीचे डिनोमिनेटर में हमेशा ओरिजिनल नंबर आना है, इंटू हंड्रेड आ गया आपकी लॉस की परसेंटेज। इसी के बेस पर एक एग्जांपल है जो आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर कर देगी। If factory sold a ball to a wholesaler at rupees thirty, ये पिछला वाला ही क्वेश्चन रिपीटेड है, ठीक है। अब फैक्ट्री बेच रही है, यानी फैक्ट्री की एसपी आ गई हमारे पास थर्टी, जो कि होलसेलर की सीपी भी होगी। अब होलसेलर बेच रहा है रिटेलर को फोर्टी में, तो होलसेलर की हमारे पास एसपी आ गई फोर्टी, जो कि रिटेलर की होगी सीपी। रिटेलर बेच रहा है राम को पचास रुपये में, तो रिटेलर की एसपी आ गई पचास, जो कि होगी राम की सीपी। और राम बेच रहा है शाम को फिफ्टी फाइव रुपीज़ में, तो राम की एसपी आ गई फिफ्टी फाइव, जो कि होगी शाम की सीपी। सारी चीज़ हमने अपनी इस जगह लिख ली। अब आते हैं हम क्वेश्चन पे। Profit percentage of Ram, Ram की सीपी थी पचास, एसपी है राम की फिफ्टी फाइव, प्रॉफिट हुआ है उसको पाँच का, सीपी है पचास इंटू हंड्रेड करेंगे तो टेन परसेंट का राम को हो रहा है प्रॉफिट। सेकंड कह रहा है कि loss percentage of vendor, vendor को कितने का लॉस हुआ। वेंडर आ गया रिटेलर, रिटेलर की सीपी थी चालीस, मतलब उसने चालीस रुपए की खरीदी बॉल और पचास रुपए की बेच दी। तो आपको दिख रहा है कि उसको लॉस नहीं, उसको दस रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, तो लॉस तो आ ही नहीं सकता, तो लॉस वाले का आंसर आ जाएगा कैन नॉट बी डिटरमिन्ड, ठीक है। नेक्स्ट आ गया loss percentage of Shyam. Shyam ने बॉल खरीदी राम से, पर आगे किसी को नहीं बेची, ठीक है। आपको क्वेश्चन में देखने को लग रहा है कि बॉल तो पचास रुपए की थी और श्याम ने फिफ्टी फाइव की खरीद ली तो पाँच रुपये इसका लॉस हुआ, ऐसा नहीं है। राम एक रैंडम बंदा था जिसने श्याम को फिफ्टी फाइव रुपीज़ की बॉल बेच दी। श्याम को नहीं पता कि पहले कितने की बॉल बनी या फिर क्या प्रोसेस चलता आ रहा है, उसने बस फिफ्टी फाइव रुपीज़ की खरीदी। जब तक वो इसको बेचेगा नहीं उसका प्रॉफिट या लॉस हम नहीं निकाल सकते। तो इस क्वेश्चन का आंसर भी आ जाएगा कैन नॉट बी डिटरमिन्ड। लास्ट आ गया profit percentage of retailer. Retailer यानी कि आपको सीपी दिख रही है यहाँ पे चालीस और एसपी दिख रही है यहाँ पे पचास, प्रॉफिट हो रहा है उसको दस रुपये का। तो मैंने आपको फॉर्मूला बताया, profit divided by CP, CP है ना चालीस, इंटू हंड्रेड, तो इसको काटा टू फाइव ट्वेंटी फाइव परसेंट का हो रहा है उसको प्रॉफिट। तो हमारे चारों क्वेश्चन हो गए हैं। आई होप आपको PROFIT, LOSS, CP, SP सब नंबर्स का कंसेप्ट अच्छे से समझ आ गया है। आपने रटना नहीं है कि सीपी में प्रॉफिट क्या होगा, एसपी माइनस सीपी होगा, सीपी माइनस एसपी होगा, ये सब रटना नहीं है। बस आपने हिंदी में याद रखना है कि आप एक दुकानदार हो, अगर आप चीज़ ज़्यादा महंगी करके बेचोगे आपको प्रॉफिट होगा, अगर आप चीज़ सस्ती कर दोगे उससे भी सस्ती जितने की आपने खरीदी थी तो आपको लॉस होगा। इसी को इंग्लिश में कर लेना है, सीपी एसपी जो भी होगा आपने फॉर्मूले में ऐड कर देना है। अब आ गया एक फॉर्मूला, ठीक है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारी प्रॉफिट एंड लॉस के चैप्टर में। उस फॉर्मूले को अगर आप याद कर लो, ठीक है, इस चीज़ को आप याद कर लो क्योंकि इसी पे पूरा आपका प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर हो जाएगा कवर। इस फॉर्मूले को आप याद कर लो तो आपके लिए चीज़ें सॉल्व करना आसान हो जाएंगी। देखिए प्रॉफिट का मतलब आपको पता है इंक्रीमेंट, कि आपने एक चीज़ खरीदी उसको महंगी करके बेचा, आपको एक जो अमाउंट ऊपर मिला उस अमाउंट के जितने का आपने खरीदा था वो आ गया आपका प्रॉफिट। तो इंक्रीमेंट हुआ आपके अमाउंट में तो उसको हम कहेंगे प्रॉफिट। वही लॉस हो जाएगा डिक्रीमेंट। तो कितना इंक्रीमेंट कितना डिक्रीमेंट, कैसे ऐड करेंगे, माइनस करेंगे, किस में करेंगे, तो क्या फॉर्मूला आएगा, ये सब आपको मैं आप बताने जा रहा हूँ। अब देखिए हमें कहा हुआ है what is the new value of X पर एक्स, एक नंबर है, for ten percent profit of X. Profit यानी आपका इंक्रीज हो रहा है, जितना भी आपने मनी डाली थी अपने बिजनेस में वो अब इंक्रीज हो चुकी है। तो एक्स लिखेंगे हम ओल्ड, क्योंकि एक्स की बात चल रही है। अब प्रॉफिट यानी इंक्रीज या फिर डिक्रीज, मैंने अभी अभी आपको बताया प्रॉफिट का मतलब है इंक्रीमेंट। हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट होती है ना, एक नंबर अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, हम उस नंबर को इंक्रीज कर देंगे क्योंकि प्रॉफिट हो रहा है। प्लस कितना इंक्रीज करेंगे, जितना प्रॉफिट हो रहा है, टेन डिवाइडेड बाय हंड्रेड, क्योंकि डिनोमिनेटर में हमेशा ओरिजिनल नंबर आएगा और ओरिजिनल नंबर को हमने अब ये परसेंटेज की फॉर्म में हंड्रेड परसेंट माना हुआ है, तो डिनोमिनेटर में आ गया hundred is equals to X new. Old लिया, उसमें इंक्रीज किया क्योंकि प्रॉफिट हो रहा था, नीचे ओरिजिनल प्रॉफिट आ गया, हंड्रेड परसेंट होता ना सबसे, मतलब जो भी आपने प्राइस हो, ली होगी वो खुद में हंड्रेड परसेंट होगी, तो एक्स न्यू आ गया। हमारा फाइनल आ गया answer X old into one hundred ten divided by hundred is equals to X new. ये था प्रॉफिट के लिए। अब बात करते हैं लॉस के लिए।
पहले हो रहा था टेन परसेंट का प्रॉफिट, अब हो रहा है टेन परसेंट का लॉस। वही फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, एक्स ओल्ड, इस पे हो रहा है लॉस। अगर हम प्रॉफिट को हंड्रेड में प्लस कर रहे थे तो लॉस को हंड्रेड में माइनस करेंगे, नीचे आएगा original is equals to X new. तो एक्स ओल्ड आ गया आपके पास ninety divided by hundred is equals to X new. ये है हमारा फॉर्मूला। अब ये तो आ गया एक्स ओल्ड एक्स न्यू, ये चीज़ें, इनका सीपीएसपी के साथ क्या रिलेशन है? सीपीएसपी के साथ ये रिलेशन है कि ये वाली जो चीज़ होती है हम इसको लेते हैं सीपी और ये वाली जो चीज़ होती है हम उसको लेते हैं एसपी। तो यानी अगर मैं कहूँ कि एक प्रोडक्ट है, उसकी कॉस्ट प्राइस है हंड्रेड, उसको ट्वेंटी परसेंट का हो रहा है लॉस, तो एसपी क्या होगी? इसको हम लेंगे एक्स ओल्ड, इसको हम लेंगे एक्स न्यू। तो हंड्रेड इंटू ट्वेंटी परसेंट का loss, hundred minus twenty divided by hundred is equals to S P. S P ही निकालनी है, सीपी तो हमें गिवन है, एसपी निकालनी है। इससे ये कटा तो एटी आ गई हमारी एसपी। ठीक है, ऐसे करने हैं हमें क्वेश्चन। बेसिकली फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला है CP into hundred plus P in case of profit, hundred minus L in case of loss divided by hundred is equals to SP. ये है असली फॉर्मूला। तो ये मैंने आपके लिए सामने लिखा हुआ है कि अगर प्रॉफिट होगा तो हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट और अगर लॉस होगा तो hundred minus loss percent is equals to SP. ये आ गया बेसिक फॉर्मूला। इसको जल्दी से अपनी कॉपी पर नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि इसी के बेस पे हम आगे क्वेश्चंस भी करने जा रहे हैं। तो चलिए एग्जाम्पल्स का सिलसिला शुरू करते हैं। After selling an article at rupees fifty five, S P आ गई फिफ्टी फाइव क्योंकि सेलिंग की बात चल रही है। Man enjoyed the profit of ten percent, what is CP? Formula मैंने आपको बताया था, सीपी इंटू हंड्रेड प्लस आएगा माइनस आएगा, प्रॉफिट है तो डेफिनेटली प्लस ही आएगा, plus ten upon hundred is equals to S P, ये होता था फॉर्मूला। तो सीपी इंटू एक सौ दस अपॉन सौ इज इक्वल्स टू फिफ्टी फाइव में लिख दूं तो कुछ गलत तो नहीं होगा, क्योंकि एसपी हमारे पास वैल्यू दी हुई है, तो एसपी की जगह हमने अपनी वैल्यू पुट कर दी। इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, इलेवन टेन ज़ा, इससे ये कटा, सीपी आ गया हमारे पास five into ten which is equals to fifty rupees. समझ आया? कुछ नहीं किया हमने, सीपी इंटू हंड्रेड प्लस प्रॉफिट लिखा, डिवाइडेड बाय हंड्रेड किया, इज इक्वल्स टू एसपी लगा दिया, जो कि था हमारा formula. Next example, what is SP of article with CP rupees hundred.
सीपी आ गई 200 after selling it at loss of 10%, तो मैं 200 hundred into ninety upon hundred लिख लूँ। ये समझ आ गया 90 कहाँ से आया? मैंने 90 कैसे लाया? 100 माइनस 10 किया क्योंकि हमारा हो रहा था लॉस, तो हमारे पास आ गया 90। और इसी चीज़ को हम लिख देते हैं एस पी, नाइन टू ज़ा वन एटी आ गया हमारा एस पी। आप देख सकते हैं कि सी पी ज़्यादा है, एस पी कम है, तो हमें लॉस ही होगा, हमारा क्वेश्चन भी वेरीफाई हो गया। अब कुछ ऐसी परसेंटेजेस भी होती है जिसको हम 100 में प्लस नहीं कर सकते या माइनस नहीं कर सकते, क्योंकि वो हमारे क्वेश्चन को कॉम्प्लिकेट कर देती है। जैसे कि 12 वन बाई टू परसेंट हो गई, जिसको हम 12.5% भी कहते हैं, या फिर 14.77% होगी। अगर हम इसको 100 में ऐड करेंगे तो 114.77, तो हमारा क्वेश्चन जो है पॉइंट्स में चल जाएगा। आंसर इससे भी आ जाएगा, पर आपका क्वेश्चन पॉइंट्स में चला जाएगा। फिर आप पॉइंट्स में कैलकुलेशन करोगे, उसमें मिस्टेक्स होने के बहुत चांसेस हैं। तो मैंने आपको, अ, हमारा परसेंटेज चैप्टर जब पढ़ाया था उसमें मैंने आपको फ्रैक्शन वैल्यूज़ लर्न करने को कही थी। उन्हीं फ्रैक्शन वैल्यूज़ के बेस पर क्वेश्चन आ सकता है, उसके अलावा उनसे बाहर नहीं जाएगा। जो वैल्यूज़ मैंने आपको लर्न करने को कही थी, ज़्यादा से ज़्यादा अगर इन्होंने अपने क्वेश्चन को डिफिकल्ट करना हुआ तो उन, अ, फ्रैक्शंस का वो इंट्रोडक्शन कर देंगे अपने क्वेश्चन में, उससे ज़्यादा मुश्किल ये कुछ नहीं करेंगे। तो अब इसमें क्या होगा, जैसे कि डिन-, मैंने लिखा हुआ है इधर भी, डिनोमिनेटर जो होगा फ्रैक्शन का वो हमेशा सीपी होगा, क्योंकि डिनोमिनेटर होता है ओरिजिनल, और सीपी वो चीज़ होती है जिसमें आपने चीज़ खरीदी हुई है, वो कभी चेंज नहीं हो सकती। तो न्यूमिनेटर क्या होगा, वो होगी वैल्यू ऑफ प्रॉफिट या फिर लॉस एज पर क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन को ही हम देख लेते हैं कि प्रॉफिट हो रहा है बंदे को 10% का, अगर मैं 10% को फ्रैक्शन में लिखूं तो वो वन बाई टेन बनेगा। ये कैसे आया, 10% की बात चल रही है, हमें पता है जब परसेंट हटता है तो डिनोमिनेटर में आता है 100, तो 10% की वैल्यू आ जाएगी टेन अपॉन हंड्रेड, जीरो से जीरो कटा, हमारे पास आया वन बाई टेन। मैंने आपको बताया कि फ्रैक्शन जब भी आएगी तो डिनोमिनेटर क्या होगा, denominator of fraction will always be CP and numerator क्या होगा, numerator will be the value of profit slash loss. यानी कि अगर इन्होंने 10% का प्रॉफिट कहा हुआ है हमें, तो हमारा न्यूमिनेटर आ गया प्रॉफिट। अब देखिए सीपी है 10, प्रॉफिट हो रहा है 1। भूल जाओ फॉर्मूला, बस इतना याद रखो कि आपने एक चीज़ खरीदी 10 रुपए की और उसको जब आपने बेचा तो आपने 1 रुपया ऊपर कमा लिया, यानी आपने उसको महंगा करके बेचा तो आपकी एसपी होगी 10 plus one which is equals to 11। अब हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है selling an article at rupees seven seventy. हमारी एसपी थी 11, सीपी थी 10, प्रॉफिट था 1। किससे हम कंपेयर करेंगे, selling an article at rupees seven seven zero. तो एसपी की वैल्यू हम दे देंगे सेवन सेवन जीरो रुपीज़ की, 1 की वैल्यू आ जाएगी seven seven zero divided by eleven which is equals to seventy.
तो सीपी पूछी हुई है उन्होंने आर्टिकल की, सीपी क्या है हमारी, सीपी है हमारी टेन। सेवेंटी को जब आप टेन से मल्टीप्लाई करोगे आपके पास सीपी आ जाएगी सेवन हंड्रेड रुपीज़। अब आप देख सकते हैं खरीदा आपने सात सौ रुपये का, बेचा आपने सात सौ सत्तर रुपये का, यानी आप प्रॉफिट ही कमा रहे हो। यही चीज़ हमें क्वेश्चन में दी हुई थी कि प्रॉफिट हो रहा है दस परसेंट का। आपका क्वेश्चन भी हो गया है वेरीफाई। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। A loss of twelve one by two percent incurred while selling an article at rupees six thirty. तो एसपी है हमारे पास सिक्स थर्टी। अब लॉस हो रहा है twelve one by two percent, twelve one by two percent की फ्रैक्शनल वैल्यू होती है वन बाई एट। डिनोमिनेटर हमेशा होगा सीपी। अब बात चल रही है लॉस की, तो न्यूमिनेटर होगा हमारा लॉस। अगर आपको लॉस हो रहा है यानी आपने कोई चीज़ सस्ती करके बेची है, सस्ती का मतलब एसपी आ गया आपका eight minus one which is equals to seven. Question में क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन में एसपी दिया हुआ हमें सिक्स थर्टी और फ्रैक्शन वाइज हमारा आ रहा था एसपी जो था वो था सेवन, क्योंकि लॉस हो रहा था। सेवन को जब हम कंपेयर करेंगे सिक्स थर्टी के साथ, वन की वैल्यू आ जाएगी नाइन्टी। हमें क्या निकालना है, सीपी। सीपी क्या था, फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर, तो आठ हुआ हमारे पास सीपी। नाइन्टी को जब आप एट से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका सीपी आ जाएगा ninety into eight which is equals to seven twenty rupees. आप देख सकते हैं आपने खरीदा सात सौ बीस रुपये का, बेचा छः सौ तीस रुपये का, यानी आपने जो चीज़ बेची वो अमाउंट कम करके बेची, तो आपको क्या हुआ, लॉस। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, a profit of sixteen two by three percent. अब आप इस नंबर को कैसे ऐड करोगे हंड्रेड में, तभी मैंने आपको कहा कि ये जो फ्रैक्शन वाला मेथड है ये वाला अप्लाई कर देना अगर ऐसी टफ परसेंटेजेस आ जाती हैं तो। A profit of sixteen two by three percent incurred by selling an article, what is the ratio between CP and SP. इस पे ना बस सिंपल आपको सीपी और एसपी निकालना है। तो इस क्वेश्चन को आप दो तरीकों से कर सकते हो। सबसे पहला कि अगर आपको फ्रैक्शनल वैल्यू याद नहीं है तो आप इस फ्रैक्शन को सॉल्व कर सकते हैं। मैंने आपको बताया था सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट होगा, ये मल्टीप्लिकेशन होती है और ये एडिशन होती है, तो फोर्टी एट में टू ऐड होगा, हमारे पास आ जाएगा फिफ्टी। तो इस पूरी फ्रैक्शन की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास सिक्सटीन टू बाई थ्री की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास फिफ्टी बाई थ्री, जब हम मिक्स फ्रैक्शन को नॉर्मल फ्रैक्शन में चेंज कर देते हैं। अब ये सिर्फ सिक्सटीन टू बाई थ्री नहीं है, इसके आगे परसेंट भी लगा हुआ है, तो जब परसेंट हटेगा डिनोमिनेटर में हंड्रेड आ जाएगा, यानी कि सिक्सटीन टू बाई थ्री आ गया आपका वन बाई सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स। ठीक है, अगर आपको फ्रैक्शनल वैल्यूज याद नहीं है तो आप ये चीज़ अप्लाई कर सकते हैं। पहली कोशिश यही रखो कि सिक्सटीन टू बाई थ्री आप देखो तो सीधा वन बाई सिक्स आप लिख दो। ठीक है, अब बात चल रही थी कि वन बाय सिक्स में प्रॉफिट हो रहा है उसको। अगर हम इसको सीपी लें तो ये होगा प्रॉफिट। प्रॉफिट यानी आप सीपी से महंगा करके बेच रहे हो तो एसपी आ जाएगा आपका सात, क्योंकि सिक्स प्लस वन आ गया आपके पास सात। तो इन्होंने सीपी और एसपी की रेशियो पूछी है, सीपी इज टू एसपी आ गया आपका सिक्स इज टू सेवन। अब हम करेंगे हमारे क्वेश्चंस की सीरीज शुरू। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि एक ट्रेडर को 37.5% का प्रॉफिट हो रहा है अगर वो एक आर्टिकल को बेच रहा है 339.90 रुपीज़ का। अब आप एक चीज़ देखिए, हमने तो 37.5 की फ्रैक्शनल वैल्यू लर्न ही नहीं की, पर हमने किसकी लर्न की है 12.5% की, जो कि होती है वन बाय एट। अगर हम इस टर्म को थ्री से मल्टीप्लाई कर दें हमारा 37.5 आ जाएगा। मैंने आपको बताया कि हमारी फ्रैक्शनल वैल्यूज़ या परसेंटेजेस क्वेश्चन में जो दी होंगी वो हमेशा इन नंबर्स के अराउंड ही रिवॉल्व होंगी। कुछ नया या कुछ अजीब सा फ्रैक्शन जिसको आपने पहले कभी ना पढ़ा हो, ऐसा कुछ नहीं होगा। तो हमने क्या किया, 37.5 के लिए हमने वन बाई एट को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो 37.5% की वैल्यू आ जाएगी थ्री बाई एट। ठीक है, 12.5 को अगर आप 3 से मल्टीप्लाई करोगे तभी 37.5 आएगा ना, यानी कि अगर आप एक साइड 3 से मल्टीप्लाई कर रहे हो तो आप दूसरी साइड भी 3 से मल्टीप्लाई करोगे तो वही चीज़ आ गई हमारी थ्री बाई एट। अब मैंने आपको बताया कि डिनोमिनेटर होता है सीपी, न्यूमिनेटर होता है प्रॉफिट या फिर लॉस, तो हमें हो रहा है प्रॉफिट तो न्यूमिनेटर आ जाएगा प्रॉफिट। एसपी आ गई हमारे पास 11। क्वेश्चन में कहा है कि 339.90 है एसपी, 11 को कंपेयर करेंगे हम 339.9 से, ये पॉइंट हटेगा, डिनोमिनेटर में 10 आ जाएगा, 11 थ्री ज़ा थर्टी थ्री, ज़ीरो, क्योंकि 9 आ रहा था, जब आप ये 0 इंट्रोड्यूस करोगे तभी वो 99 बनेगा। इलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन, तो हमारे पास 1 की वैल्यू आ गई 309 डिवाइडेड बाय 10। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है सीपी। सीपी क्या है, डिनोमिनेटर यानी 8 यूनिट। जब आप इसको 8 से मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, यहाँ 0 है यानी कि 72 सीधा सीधा उतर जाएगा, और एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाय टेन हमारा टू फोर्टी सेवन पॉइंट टू आ गया हमारा सीपी। तो ऑप्शन डी आ गया हमारा फाइनल आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Vinay sold an article in rupees 650। Sold का मतलब एसपी, एसपी आ गया सिक्स फिफ्टी रुपीज। 12.5% का उसको आ रहा है प्रॉफिट, 12.5 होता है वन बाई एट। ये है सीपी, ये है प्रॉफिट, तो एसपी आ जाएगा 9। 9 की वैल्यू दी हुई है 650, बिल्कुल 9 की वैल्यू दी हुई है क्योंकि एसपी की बात चल रही है, तो एसपी है हमारे पास नाइन, नाइन की वैल्यू है सिक्स फिफ्टी, वन की वैल्यू आ जाएगी सिर्फ फिफ्टी डिवाइडेड बाय नाइन। इन्होंने पूछा है सीपी, तो हम एट से मल्टीप्लाई कर देंगे। हमें पता है नाइन सेवन ज़ा होता है सिक्सटी थ्री, ठीक है, नाइन सेवन ज़ा होता है सिक्सटी थ्री, पर यहाँ पर है सिक्सटी फाइव, यानी हमारा पॉइंट्स में बनेगी कोई फ्रैक्शन। जब उस पॉइंट्स को आप एट से मल्टीप्लाई करोगे तो हमारा फाइनल आंसर जो होगा वो भी पॉइंट्स में ही आएगा, पर हमारे पास यहाँ पर कोई पॉइंट्स में वैल्यू नहीं दी है, तो मैं कहता हूँ कि इसका ऑप्शन होगा ई नन ऑफ दीज। फिर भी एक बार हम सॉल्व करके देख लेते हैं, क्या पता इसकी एग्जैक्ट वैल्यू ना निकालनी हो, क्लोजेस्ट वैल्यू बतानी हो। तो नाइन सेवन ज़ा, ये लिखा है मैंने सेवन, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री बचा ट्वेंटी, नाइन टू ज़ा एटीन, फिर ट्वेंटी, सेवेंटी टू पॉइंट टू। तो सेवेंटी टू पॉइंट टू को जब आप एट से मल्टीप्लाई करोगे, एट टू ज़ा सिक्सटीन, वन कैरी ऑन, एट टू ज़ा सिक्सटीन, वन सेवनटीन, वन कैरी ऑन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स और one fifty seven, five seventy seven point six आ रहा है आपका आंसर, जो कि यहाँ पर आपको कहीं भी नहीं दिख रहा। तो हमारा फाइनल आंसर आ गया option E none of this. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो हमारा क्वेश्चन कह रहा है A purchased cycle at certain price, कुछ प्राइस थी, कुछ प्राइस यानी कि कुछ सीपी था, उस पर ए ने, अ, साइकिल को खरीदा। He sold it to B, यानी कि ए ने बेचा है बी को दस परसेंट के प्रॉफिट पे। मैं ऐसे लिख लूँ कि ए की जो एसपी होगी वो सीपी इंटू एक सौ दस अपॉन सौ होगी, और यही चीज़ बी की सीपी भी होगी। B sold it to C at twelve point five percent loss. अब ये चीज़ आ गई भाई, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट होता है वन बाई एट, बी की सीपी आ रही है एट, ये है लॉस, तो बी की एसपी आएगी सेवन, ठीक है, ये अलग से बना लिया। नेक्स्ट चीज़, C sold it to D at twenty five percent, C ने डी को ट्वेंटी फाइव परसेंट के प्रॉफिट पे बेचा, तो सी की CP into one twenty five upon hundred is equals to S P, यानी कि डी की सीपी, ठीक है, और डी ने, अ, seven seven zero zero rupees पे किए उसको खरीदने के लिए, ठीक है। तो अब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करेंगे। ये है हमारे पास कंडीशन। हम अपना क्वेश्चन यहाँ से सॉल्व करेंगे क्योंकि हमारे पास वैल्यू यहाँ पर है। डी की सीपी सी के एसपी के बराबर है, यानी कि हम कुछ ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा फाइव वन ज़ा फाइव ट्वेंटी सेवन, अ, फोर ज़ीरो, ठीक है। तो सीपी आ गई सी की one five four zero into four which is, चलो इसको फिलहाल इतना ही रहने देते हैं।
अब बी की एसपी जो होगी वो सी के सीपी के बराबर होगी। यहाँ पर था 12.5 परसेंट की वैल्यू है वन बाई एट, ये आ गई बी की सीपी, ये हो रहा है लॉस, तो एसपी आ गई बी की सेवन। तो हम इस पोजीशन पर सेवन यूनिट्स की वैल्यू लिख सकते हैं, क्योंकि सेवन यूनिट जो है बी की एसपी वो सी की सीपी के बराबर है, तो इस पोजीशन पर हम सेवन यूनिट्स लिख सकते हैं। सो सेवन यूनिट्स की वैल्यू आ गई one five four zero into four, one unit की वैल्यू आ गई सेवन टू ज़ा fourteen, two two zero into four, तो वन यूनिट की वैल्यू आ गई two hundred and twenty into four which is equals to eight hundred and eighty. अब अगर हम सीपी की बात करें बी की, बी की सीपी होगी ए के एसपी के बराबर, तो बी की सीपी जो है वो थी एट यूनिट्स, वन यूनिट की वैल्यू है एट एटी, तो एट यूनिट्स की वैल्यू होगी eight into eight eight zero which is equals to, चलो फिलहाल इसको इत-, इतना ही रहने दो, तो यही eight into eight eight zero A की एस पी भी होगी। तो हमने लिख लिया A's S P is equals to eight into eight eight zero. जब मैंने क्वेश्चन की पहली लाइन पढ़ी थी तो मैंने एक ऐसी इक्वेशन बनाई थी कि C P of A is equals to one hundred ten divided by hundred, क्योंकि प्रॉफिट हो रहा था, is equals to S P of A. तो हम इधर एस पी ऑफ ए में ये वैल्यू पुट कर देते हैं, हमारे पास आ जाएगा सी पी इंटू एक सौ दस अपॉन सौ is equals to eight into eight hundred and eighty, eight ज़ा, तो हमारे पास आ गया C P is equals to eight into eight into hundred which is equals to sixty four hundred. तो सी पी है साइकिल की सिक्सटी फोर हंड्रेड रुपीज़। ठीक है, ये था हमारा पूरा क्वेश्चन। ये थोड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो सकता है, थोड़ा लंबा क्वेश्चन है। हमने कैसे किया एक बार फिर बता देता हूँ। हमने लास्ट से ये क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू किया क्योंकि हमारे पास लास्ट में एक एग्जैक्ट वैल्यू दी हुई थी जो कि थी डी की सीपी। डी की जो सीपी थी वो सी की एसपी थी, फिर सी की सीपी निकाल ली उससे, सी की जो सीपी थी वो बी की एसपी थी, वहाँ से हमने बी का सीपी निकाला, फिर बी का जो सीपी था वो ए का एसपी था, और यहाँ से हमने ए की सीपी निकाली जो कि थी साइकिल की कॉस्ट प्राइस। ठीक है, थोड़ा कंफ्यूजिंग है पर इसको ध्यान से पढ़ोगे, ध्यान लगा के पढ़ोगे, आपको समझ आ जाएगा। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो हमारा क्वेश्चन कह रहा है the profit earned after selling an article for इतना is same as loss after selling the article for rupees इतना। ठीक है, हमारे पास दो एसपी हैं, एस पी वन है सिक्स फिफ्टी, इस पे हमें प्रॉफिट हुआ है और यही प्रॉफिट इक्वल है एस पी टू जब हमारे पास फोर ट्वेंटी सिक्स था उसके लॉस के। अब देखिए प्रॉफिट कब होगा, जब आपका सीपी कम होगा, एसपी ज़्यादा होगा। तो हम S P one minus C P लिखें तो ये हमारा प्रॉफिट आ जाएगा। और आ, हम देख सकते हैं कि सेकंड वाली इक्वेशन में जहाँ 426 की एसपी है उसमें लॉस हुआ है, यानी कि आपका सीपी बढ़ा है। तो सीपी माइनस एसपी टू हम लिखें तो लॉस आ जाएगा। उन्होंने क्वेश्चन में कहा है कि ये दोनों चीज़ें बराबर है, तो हम इन दो इक्वेशंस को इक्वेट कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने दोनों इक्वेशंस को इक्वेट किया और एसपी की वैल्यू पुट कर दी। अब देखिए अगर हम सीपी को इस तरफ ले जाएं, ये बन जाएगा टू टाइम्स सीपी, इसको इस तरफ ले जाएं, ये बन जाएगा six fifty plus four twenty six, तो वन ज़ीरो सेवन सिक्स आ गया टू टाइम्स सीपी। सीपी की वैल्यू आ गई one zero seven six divided by two which is equals to five three eight rupees. अभी क्वेश्चन हमारा खत्म नहीं हुआ। उन्होंने कहा half of fifty percent of CP, fifty percent of CP क्या होगा, इसका आधा, और जो इसका आधा आएगा उसका भी हमें आधा करना है। तो हम क्या कर रहे हैं, हम सीधा इसको वन फोर्थ कर दें, आधे का आधा हो जाएगा तो वन फोर्थ हो जाएगा। तो फाइव थर्टी एट को जब आप वन फोर्थ करोगे तो हमारा आएगा one twelve, four three ज़ा twelve, eighteen, four point five which is option C. ठीक है, क्या किया हमने, प्रॉफिट को एस पी सी पी में कन्वर्ट किया, लॉस को एस पी सी पी में कन्वर्ट किया, दोनों को एस पी की वैल्यू डाली दोनों इक्वेशंस में, उनको इक्वेट किया और उसके बाद हमने अपना आंसर निकाल लिया। ये था पूरा एक्सप्लेन किया मैंने कैसे करना है। अब इसका एक शॉर्टकट बता देता हूँ। जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन आएगा जहाँ PROFIT-LOSS एक दूसरे के बराबर होगा, आपने क्या करना है, दो टर्म्स लेनी है, ये सिक्स फिफ्टी फोर ट्वेंटी सिक्स, इनको ऐड करना है और डिवाइडेड बाय टू कर देना है, तो फाइव थर्टी एट आ जाएगा आपका सीपी। फिर half of fifty percent of CP का है तो फोर वन फोर्थ कर दोगे तो आपका ये आंसर आ जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है आज का, if CP of 270 KG rice is equals to SP of 240 KG rice. अब देखिए सीपी 270 केजी राइस की बराबर है एसपी 240 केजी राइस के, then find the PROFIT-LOSS in business. हमें पता नहीं है कि प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ, अभी हमने बस निकालना है। हम क्या करेंगे, सीपी डिवाइडेड बाय एसपी कर देते हैं, 240 डिवाइडेड बाय 270 आ गया। अब देखिए ये हमारे पास बनता है एट बाय नाइन की रेशो। अब दिख रहा है आपको कि एसपी बड़ा है, सीपी छोटा है, ठीक है, सीपी छोटा है, एसपी बड़ा है, यानी प्रॉफिट हुआ है। प्रॉफिट कितने का हुआ है, प्रॉफिट हुआ है वन का। हमने अपना आंसर परसेंटेज में निकालना है तो हमें एग्जैक्ट वैल्यू पे काम करने की जरूरत नहीं है। प्रॉफिट हुआ है हमें वन का, सीपी है हमारे पास एट, हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट आपकी, अ, आंसर आ जाएगा।
सो, इसी के साथ हमारा प्रॉफिट एंड लॉस का फर्स्ट पार्ट होता है ख़त्म। I know ये थोड़ा लंबा चला गया पार्ट, क्योंकि इसमें हमें कंसेप्ट भी क्लियर करने थे और क्वेश्चंस भी सॉल्व करने थे, क्योंकि सिर्फ कंसेप्ट क्लियर कर लो, उन कंसेप्ट को क्वेश्चंस पे आप ट्राई ना करो तो उससे भी प्रॉब्लम पड़ जाती है, वो कंसेप्ट बेसिकली क्लियर हुए नहीं होते हैं। हमने एक बार क्वेश्चन कर लिए, अब हमें पूरा यकीन है कि हमारे कंसेप्ट क्लियर हो चुके हैं। नेक्स्ट पार्ट में मैं थोड़े से एडवांस लेवल के क्वेश्चंस लेके आऊँगा। आपको प्री में उसी लेवल के क्वेश्चन दिखेंगे जो मैंने आज के पार्ट में करा दिए। एडवांस में थोड़े इसलिए करा रहा हूँ ताकि आपके कंसेप्ट थोड़े ज़्यादा बेटर हो जाएं। अगर आपको एडवांस लेवल आता होगा तो आप प्री का लेवल तो बड़े आराम से कर लोगे, प्री का लेवल आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। Thank you.